Hello friends, this is Himanshi and welcome to Let's Learn. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे R P W D Act दो हज़ार सोलह को, मतलब दिव्यांग के लिए जो कानून है दो हज़ार सोलह में जो बना, इस एक्ट के बारे में बात करेंगे। टीचिंग एग्जाम्स में बहुत आजकल पूछा जाता है ये क्वेश्चन, स्पेशल एजुकेशन हो या नॉर्मल कोई भी एग्जाम हो, वहाँ ये क्वेश्चन काफी आता है। जो R P W D Act दो हज़ार सोलह है, जो नया बना उन्नीस सौ पचानवे के बाद, लगभग इक्कीस साल के बाद, इसका एक ओवरव्यू लेंगे। जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हो सकती हैं दिव्यांग कानून के विषय में वो जानेंगे, और जितनी भी जो आपकी इक्कीस डिसेबिलिटीज हैं उनके बारे में भी एक ओवरव्यू लेंगे। स्टार्ट करेंगे। I hope आपको ये डिस्कशन पसंद आएगा। समझते हैं the right of persons with disabilities act दो हज़ार सोलह जो है ये किसके अंडर आता है, तो ये आता है ministry of social justice and empowerment के अंडर। सबसे पहला क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट भी है, किसके अंडर है, तो ministry of social justice and empowerment के अंडर। ये किसको रिप्लेस करता है, तो जो आपका the P W D act nineteen ninety five है, पर्सन विद डिसेबिलिटीज एक्ट उन्नीस सौ पचानवे, इक्कीस साल बाद इसने रिप्लेस किया है इस एक्ट को। इसकी अगर हम बात करें उन्नीस सौ पचानवे वाले एक्ट में आपकी सेवन डिसेबिलिटीज थी, सात, और आज के टाइम पर हैं इक्कीस, तो चौदह डिसेबिलिटीज नई ऐड हुई हैं। अगर बात करें कब से ये लागू हुआ, तो पंद्रह जून दो हज़ार सत्रह से ये लागू हुआ। इस बार पंद्रह जून दो हज़ार उन्नीस को दो साल हो जाएंगे, और इसी के साथ एक और इसकी कमिटमेंट पूरी होगी जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, ये जो लॉ है गेम चेंजर साबित होगा। इंडिया में रहने वाले लगभग सत्तर से सौ मिलियन डिसेबल्ड सिटीजन्स को इसका लाभ मिलेगा, ये कह सकते हैं। इसको डिसेबल्ड एक्ट टू पॉइंट ओ का भी नाम दिया गया क्योंकि इसमें बहुत सारे परिवर्तन हैं, एक कंसेप्चुअल चेंज है, एक बड़े परिदृश्य से देखा गया है जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज हैं उनके लिए ज्यादा काम करने की बात की गई है। अगर हम देखें चेंजेस क्या हुए हैं जो उन्नीस सौ पचानवे वाला एक्ट था उससे इसके अंदर, तो भाई एक तो इक्कीस डिसेबिलिटी हो गई जो मेन हाईलाइट है, इक्कीस डिसेबिलिटीज के टाइप हैं अगर हम बात करें दो हज़ार सोलह वाले एक्ट के हिसाब से, और पहले कितने थे तो वो थे सिर्फ सेवन, तो चौदह और ऐड हुआ है, ये ध्यान रखेंगे, चौदह डिसेबिलिटीज को और ऐड किया गया है। अगर हम बात करें तो इसको क्यों लागू किया गया या एम्फेसिस किस बात पर है, तो हम चाहते हैं या हमारी गवर्नमेंट चाहती है या यू एन चाहता है अगर कहें तो, कि जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज हैं उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, जितनी भी उनकी बाकी के राइट्स हैं वो सारे उनको मिलें और वो सुकून से रह पाएं सभी लोगों की तरह, और उनको इंक्लूड किया जाए, इंक्लूजन का मौका मिले, उनका जो बेसिकली उनके टैलेंट है या उनका जो एक तरीका है उसको हम समझ पाएं। नेक्स्ट एक चीज है, every child with disability between the age group of six and eighteen years, छह से अट्ठारह वर्ष का कोई भी बच्चा जो इन डिसेबिलिटीज के अंडर आता है इक्कीस, उसको फ्री एजुकेशन मिलेगी छह से अट्ठारह वर्ष में। नेक्स्ट है आपका जो ये नया एक्ट है ये हमारे लॉ को इनलाइन कर देगा। कहें जो यू एन की एक कन्वेंशन हुई दो हज़ार सात के अंदर, उसमें ये बात की गई कि इस तरह के प्रावधान होने चाहिए जो इंक्लूजन के लिए जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज हैं उनके, तो इसको हमने माना और कहें तो अपने जो यहाँ पर अपना एक लॉ बनाया दो हज़ार सोलह का, तो ये एक बात हुई। नेक्स्ट है कुछ मेन जो हाईलाइट्स हैं उसकी, इनको समझेंगे।
अगर हम बात करें जो उन्नीस सौ पचानवे का एक्ट था उसकी तरह या उससे हटकर कहेंगे तो उन्नीस सौ पचानवे के एक्ट से हटकर ये जो एक्ट है ये ज़्यादा एक्सेसिबिलिटी प्रदान करता है, ज़्यादा एक्सेसिबल बनाता है, ज़्यादा बेहतर कॉन्सेप्ट्स को ध्यान में रखता है, एक ब्रॉड माइंड से देखता है दो हज़ार सोलह वाला जो आपका लॉ है या एक्ट है। पहली एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ कह सकते हैं, एक अपडेट कह सकते हैं इसके अंदर कि जितने भी आपकी पब्लिक जगहें हैं जहां पर भी आप विजिट करते हैं, चाहे वो पब्लिक बिल्डिंग्स हो, हॉस्पिटल हो, मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हो, पोलिंग स्टेशंस हो, मतलब जहां भी आप जा रहे हैं या स्पेशली जो डिसेबल्ड लोग हैं वो जा रहे हैं, दिव्यांग जा रहे हैं, तो उनको हमें डिसेबल्ड फ्रेंडली बनाना है। चाहे स्लोप बना दिए स्कूल में, हॉस्पिटल्स में, बसेस में कुछ इस तरह का प्रावधान हो गया, तो डिसेबल्ड फ्रेंडली मतलब वो भी कहीं भी आ जा सकें जो दिव्यांग लोग हैं। ये दो हज़ार उन्नीस तक हमें करना है, मतलब कि दो साल का समय था, तो पंद्रह जून दो हज़ार सत्रह से शुरुआत हुई है इसकी, एनेक्ट हुआ है ये, और दो हज़ार उन्नीस में जो है ये पर्सन्स जो डिसेबिलिटीज के साथ हैं उनके लिए सारी जगह फ्रेंडली बन जानी चाहिए, डिसेबल्ड फ्रेंडली। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, A path breaking feature of the new act is the increase in reservation in government jobs from three percent to four percent. जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं आपकी उनमें तीन परसेंट से बढ़ा करके रिजर्वेशन को चार परसेंट कर दिया गया है जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज हैं उनके लिए। नेक्स्ट है एटलीस्ट फोर्टी परसेंट, चालीस प्रतिशत की जो डिसेबिलिटी है, अक्षमता है, वो होनी चाहिए इन सब बेनिफिट्स को लेने के लिए। नेक्स्ट है आपका violation of any provision of the act is punishable. अगर कोई भी इनको इनका हनन करता है, इन अधिकारों का जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज के लिए एक्ट बनाया गया है उसको नहीं मानता है, वायलेट करता है, तो ये पनिशेबल है, मतलब कि दंड मिलेगा, दस हजार रुपए तक का जुर्माना, जेल या दोनों भी हो सकते हैं। नेक्स्ट एक चीज है, new disabilities can be added by notification. भाई गवर्नमेंट कहती है सेंट्रल गवर्नमेंट को आप नोटिफाई करें, हर पांच साल में इस तरह का प्रावधान भी किया गया है कि जो भी अक्षमताएं हैं नई नई उनको पहचाना जाए उन बच्चों को और उनके बारे में जाना जाए। अगर कुछ नई डिसेबिलिटी निकल करके आती है तो उसको नोटिफाई करके हम ऐड कर पाएंगे इन इक्कीस के साथ। तो ये कुछ कुछ मेन मेन पॉइंट्स थे, ये मेन हाईलाइट्स थी जिनको हमें ध्यान में रखना है एज टीचर्स, और बेहतर कोशिश करनी है जो इंक्लूजन की एक बात है उसको हम बेहतर तरीके से सच साबित कर पाए। नेक्स्ट है आपका जो पीडब्ल्यूडी एक्ट था आपका उन्नीस सौ पचानवे वाला, उसमें सात डिसेबिलिटी थी। कौन सी कौन सी ये आप देख सकते हैं, blindness, low vision, leprosy, hearing impairment, locomotor disability, mental retardation और मेंटल इलनेस। तो ये सात तो हैं ही हैं, इसके साथ प्लस कितनी हो गई हैं अभी हमने डिस्कस किया था, प्लस फोर्टीन होकर के आपकी इक्कीस हो गई हैं आज के टाइम पे, जिनके बारे में हम छोटा सा डिस्कशन करेंगे, एक ओवरव्यू लेंगे स्पेसिफिकली, ताकि आप कोशिश रहे आपकी जो एग्जाम में पूछ लेता है कि ये वाली डिसेबिलिटी है या नहीं है। तो इन इक्कीस में से मेन जो आपको ध्यान देना है वो आपको देखना है कि एसिड अटैक विक्टिम्स को ऐड कर दिया गया है, पार्किंसंस डिजीज को ऐड कर दिया गया है, थैलेसीमिया जो ब्लड से संबंधित है, हेमोफीलिया ये भी ब्लड से संबंधित है, सेरेब्रल पाल्सी को ऐड किया गया है, ड्वार्फिज्म जो बोनापन है उसको ऐड किया गया है नया। इन सबकी अलग अलग कैटेगरी बनाई गई है और सात से इक्कीस हुई हैं, तो आप समझ सकते हैं कितने लोगों को अलग अलग तरीके से जो प्रॉब्लम फेस करते थे उनको थोड़ा बहुत बेनिफिट मिल पाएगा। तो बात करें ब्लाइंडनेस की तो आप जानते हैं भाई जो देख नहीं सकते, यहाँ पर और अच्छे से इसको एक बार समझ लेते हैं।
एसिड अटैक सर्वाइवर्स, मतलब जो एसिड जिनका बेसिकली फेस हो या कोई भी जो भी एसिड से पीड़ित थे उनको इसमें फायदा मिलेगा। जितने भी आपने अभी देखा जो भी बेनिफिट्स हैं वो मिल पाएंगे। नेक्स्ट है आपका स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटीज वाले जो लोग हैं। स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटीज में बेसिकली आपका reading, writing, motor coordination, mathematical problems जैसे डिसलेक्सिया वगैरह सब आ जाते हैं। तो ये हुआ दूसरा। तीसरे की अगर हम बात करें मस्कुलर डिस्ट्रोफी, मतलब जो मसल्स हैं वो कम होने लगते हैं। ये एक तरह का क्या कहें उसको अपने पेरेंट्स से इनहेरिटेड रोग है, तो मस्कुलर डिस्ट्रोफी वाले लोगों को भी इसमें शामिल किया गया है। फिर स्पीच एंड लैंग्वेज डिसेबिलिटी, जो बोलने में और लैंग्वेज को कॉम्प्रिहेंशन में दिक्कत है उसको भी इसमें शामिल किया गया है। पार्किंसंस डिजीज को भी इसमें शामिल किया गया है। पार्किंसंस डिजीज में बेसिकली क्या है, आपका जो मोटर कोऑर्डिनेशन है वो कम होने लगता है, चलने में फिरने में दिक्कत होगी और ये क्योरेबल नहीं है, इसको आप ठीक नहीं कर सकते दवाई दे करके। नेक्स्ट है multiple disabilities including deaf blindness. बहुत सारी जो है डिसेबिलिटीज का एक अम्ब्रेला टर्म बना करके उसको भी इंक्लूड किया गया, जैसे फाइन मोटर स्किल्स से संबंधित एक डिसेबिलिटी हो सकती है, डेफ ब्लाइंडनेस को भी इसमें इंक्लूड किया गया है जो सुन और देख नहीं सकते। तो ये इस तरह की मल्टीपल डिसेबिलिटीज का भी एक कॉलम या सेक्शन बनाया गया है। नेक्स्ट है आपका, ये है seventh disability thalassemia. Thalassemia blood से संबंधित है, पहली बार ऐड हुआ है और इसमें क्या होता है, जो ऑक्सीजन कैरिंग जो भी एलिमेंट है आपके ब्लड में वो कम काम करता है या ऑक्सीजन की कमी होती है ब्लड के अंदर, हीमोग्लोबिन के अंदर, तो इससे एनीमिया हो सकता है, मतलब खून की कमी। नेक्स्ट है ब्लाइंडनेस, मतलब जो देख नहीं सकते। उसके बाद आता है क्रोनिक न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस। तो क्रॉनिक न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस में आपका ट्यूमर वगैरह हो सकता है जो आपके ब्रेन, आपके नर्व, आपकी स्पाइन, इन सबको एकदम अफेक्ट करे, तो क्रॉनिक न्यूरोलॉजिकल कंडीशन हुई। फिर इसके बाद लेप्रोसी क्योर्ड पर्सन्स आते हैं। लेप्रोसी क्योर्ड पर्सन मतलब जिनको क्योर हो सकता है। लेप्रोसी में क्या होता है, पेन फील नहीं कर पाता एक व्यक्ति, ये भी नर्व से ही संबंधित है। नेक्स्ट है मेंटल इलनेस, मतलब जो मेंटल इलनेस आप समझते हैं इसमें क्लिनिकल डिप्रेशन हो सकता है, इसमें स्किजोफ्रेनिया हो सकता है, तो जितने भी मेंटल इलनेस हैं वो उसके अंदर आएंगी। फिर है लोकोमोटर डिसेबिलिटी। लोकोमोटर डिसेबिलिटी पहले भी था और लोकोमोटर डिसेबिलिटी में बेसिकली चलने में दिक्कत होगी, हो सकता है व्हीलचेयर पर हो व्यक्ति, हो सकता है मतलब कोऑर्डिनेशन होगा ही नहीं और सबसे स्पेसिफिकली चलने में दिक्कत है, मोटर डिसेबिलिटी है एक तरह की। नेक्स्ट है आपका मल्टीपल स्क्लेरोसिस। अब मल्टीपल स्क्लेरोसिस में क्या है, बेसिकली जो आपका इम्यून सिस्टम है वो अफेक्ट होने लगता है और जो आपका इम्यून सिस्टम और आपके ब्रेन तक जो जाने का बेसिकली एक आ, क्या कहें कम्युनिकेशन है उसको अफेक्ट कर दिया जाता है, एक इस तरह की नर्व अफेक्ट हो जाती है आपकी इम्यून सिस्टम के द्वारा। नेक्स्ट है आपका सिकल सेल डिजीज। अब सिकल सेल डिजीज में क्या है, जो रेड ब्लड सेल्स हैं आपकी वो कमजोर होने लगती हैं या हाफ में शो होने लगती हैं। आप देख सकते हैं ये एक नॉर्मल रेड ब्लड सेल है और ये जो हाफ दिख रही है ये आपकी सिकल सेल वाले व्यक्ति की है।
नेक्स्ट है आपका हेमोफीलिया। अब हेमोफीलिया में क्या है बेसिकली, ये भी आपका ब्लड से संबंधित है। जब जो हीमोग्लोबिन है उसके अंदर क्या है, ये हम देख सकते हैं यहाँ पर डॉट डॉट बनने लगते हैं, ब्लड क्लॉटिंग में प्रॉब्लम आने लगती है, क्लॉट नहीं होता ब्लड। नेक्स्ट है autism spectrum disorder. Autism spectrum disorder एक अम्ब्रेला टर्म है, एक छाता जैसा टर्म है जिसके अंदर बहुत सारे डिसऑर्डर आ जाते हैं, जैसे ए डी एच डी है, जैसे ऑटिज्म का एक प्रकार है, इसमें आपके अपने बहुत सारे आ जाएंगे, हियरिंग से संबंधित भी हो सकता है इवन। नेक्स्ट है सेरेब्रल पाल्सी। अब सेरेब्रल पाल्सी वाले का भी नर्वस सिस्टम से ही प्रॉब्लम है जुड़ी हुई, ये भी चल नहीं सकता, इसको भी कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम होती है मोटर के। नेक्स्ट है आपका इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी। इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी मतलब कि जो इंटेलेक्ट है या कहें जो इनकी बिलो एवरेज क्वालिटी होगी इंटेलेक्ट की, मतलब मेंटल जो प्रोसेस है, इंटेलिजेंस जो है वो बिलो एवरेज होगी, ये कह सकते हैं। नेक्स्ट है आपका लो विजन, मतलब देखने में जो विजन है कम होगा, ट्वेंटी बाय सेवेंटी कह सकते हैं। हियरिंग इंपेयरमेंट में मतलब सुनने में दिक्कत है, या तो बिल्कुल नहीं सुनते या हार्ड ऑफ हियरिंग है, बहुत मुश्किल से सुनते हैं। And last one is dwarfism, मतलब बौनेपन को भी इसमें शामिल किया गया है। तो ये कुछ इक्कीस डिसेबिलिटी हैं कुल मिलाकर के जिनको आपको स्पेशली ध्यान में रखना है। और इसमें भी अगर मैं चुन के बात करूं तो सेरेब्रल पाल्सी को, ड्वार्फिज्म मतलब बौनेपन को, थैलेसीमिया और हेमोफीलिया मतलब कि जो ब्लड से संबंधित प्रॉब्लम है इनको, पार्किंसंस डिजीज को, एसिड अटैक विक्टिम्स को, इनको स्पेशली इसमें ऐड किया गया है। तो फिर से ध्यान में रखें, acid attack victim, Parkinson disease, thalassemia, haemophilia, cerebral palsy और ड्वार्फिज्म, इनको तो बहुत अच्छे से दिमाग में रखें, बाकी भी आप ध्यान में रख करके जाएं। हमने डिस्कस कर ली है, एक पूरा जो एक ओवरव्यू हो सकता है, जितना भी इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम की दृष्टि से, उसको उस तरह से देख लिया है। बेसिकली क्वेश्चन बहुत बार ये पूछा जाता है कि भाई ये वाली जो डिसेबिलिटी है इसमें इंक्लूडेड है या नहीं है, तो ये आपको इक्कीस डिसेबिलिटीज बहुत अच्छे से ध्यान में रख करके जानी है। इनको आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपको ये डिस्कशन पसंद आया हो, ये जो एक बेसिकली एक R P W D act का पूरा ओवरव्यू था, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो पसंद आए हों, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो भी आपके किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और सब्सक्राइब कर लें चैनल को अगर पहली बार देख रहे थे तो। Thank you guys, thanks for watching. This was Himanshi signing off, और I hope आपको इस वीडियो से हेल्प मिलेगी एक समझ बढ़ाने में इंक्लूजन की, हम इंक्लूसिव सोसाइटी की ओर बढ़ सकें एज टीचर्स, उसमें आपको भी मदद मिलेगी, एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू से आप देख पाएंगे। धन्यवाद।